फ्रेंड्स, अगर आपके फेस पे pigmentation है या jhaiyan हैं, melasma है या किसी तरह के डार्क स्पॉट्स हैं, आप उनके लिए बहुत कुछ ट्राई कर चुके हो, महंगी क्रीम्स का इस्तेमाल कर चुके हो, साथ ही आप कई सारी होम रेमेडीज़ भी इस्तेमाल कर चुके हो, बट रिज़ल्ट कुछ नहीं निकला है। तो आज जो मैं आपके साथ रेमेडीज़ शेयर करने वाली हूँ, जैसे मैं बताऊँ आप उस तरह से इस्तेमाल करिए, मैं गारंटी लेती हूँ 15 डेज़ में, जी हाँ सिर्फ 15 डेज़ आप इसको इस्तेमाल करके देख लीजिए। ये एक ऐसी रेमेडी है जो hyper pigmentation को भी लाइटन कर सकती है, बट इसके लिए आपको थोड़ा सा टाइम देना होगा। Hey guys, welcome to Anu Amaya skin care. Friends, पहले बात कर लेते हैं कि pigmentation होता क्यों है और जब ये एक बार होता है तो फिर जल्दी जाता क्यों नहीं है। सो फ्रेंड्स, इसकी कई सारी वजह हैं जिनका मेन रीज़न ये है, जब आपको विटामिन बी ट्वेल्व और साथ ही साथ विटामिन डी डिफिशियंसी हो जाती है बॉडी में, तो आपके फेस पे काले भूरे गुच्छे दिखने लगते हैं। स्पेशली ये आपके चिक पे होते हैं, कई बार आपको नोज पे भी दिखाई देने लगते हैं या कई बार आपको अपर लिप्स पे भी दिखाई देते हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ टू स्टेप रेमेडी शेयर कर रही हूँ। ये दोनों स्टेप्स आप फॉलो करिए, फिर देखिए कैसे आपकी pigmentation यूं यूं करके गायब होती है। तो पहले स्टेप में हम अपने लिए एक मास्क प्रिपेयर करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हमको चाहिए होगा जायफल यानी नटमेग। यह बरसों से हमारी रसोई में, हमारे किचन में इस्तेमाल होता आ रहा है, बट ये मूल रूप से इंडोनेशियाई स्पाइस है। फ्रेंड्स, जायफल एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ से भरपूर होता है। साथ ही साथ इसमें होता है कॉपर, फाइबर, मिनरल जैसे मैग्नीशियम, मैग्नीज, साथ ही साथ विटामिन बी और विटामिन सिक्स भी इसमें होता है, जो हमारी स्किन को हेल्दी बनाए रखने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। आपको ये मार्केट में पाउडर फॉर्म में भी मिल जाएगा और इस तरह से भी मिलेगा। ये देखने में काफ़ी हार्ड लगता है पर इतना हार्ड होता नहीं है। आप एक ग्रेटर की हेल्प से इसका पाउडर बना लीजिए या फिर आप इसको खरल, इसको शायद खरल ही बोलते हैं या ओखली जो भी बोलते हो, इसमें भी इसको अच्छी तरह से क्रश कर सकते हैं। हमारा अच्छा खासा पाउडर बनके तैयार हो जाता है। तो मैंने यहाँ पे पाउडर बना लिया है। अब देख लेते हैं हमको अपने लिए मास्क किस तरह से प्रिपेयर करना है। तो पहले हमको चाहिए होगा वन टेबल स्पून कर्ड। हम इसमें half table spoon lemon juice का इस्तेमाल करेंगे। इसमें वन फोर्थ टेबल स्पून जायफल पाउडर का भी इस्तेमाल करेंगे। इससे ज़्यादा आप बिल्कुल मत लीजिएगा because कई सारे लोगों को ये सूट नहीं करता है। और अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो एक बार पैच टेस्ट करके ज़रूर देख लीजिएगा। अगर आपको किसी तरह की इचिंग या किसी तरह की जलन फील होती है तो आपके लिए ये नहीं है, आपको ये इस्तेमाल नहीं करना है, नहीं तो आपके फेस पे पिंपल्स भी हो सकते हैं और रैशेस भी आ सकते हैं। अब हमको ये अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है फेस पे लगाना है अच्छी तरह से। फिर चार से पाँच मिनट तक इसको मसाज दीजिए। आप चाहें तो पूरे फेस पे लगा के मसाज दीजिए, बिकॉज़ ये आपकी स्किन को टाइटन भी करेगा। हमने इसमें दही का इस्तेमाल किया है जो कि स्किन को ग्लोइंग बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। लेकिन अगर आप इतना नहीं करना चाह रहे हैं तो आपको जहाँ पे pigmentation या jhaiyan या melasma हो रखी है आप वहाँ पे लगाइए और अच्छी तरह से हल्के हाथों से मसाज देना है। चार से पाँच मिनट मसाज देने के बाद आप इसको कम से कम 15 मिनट्स के लिए इसी तरह फेस पे लगा रहने दीजिए। उसके बाद आप इसको नॉर्मल पानी से वॉश कर लीजिए। ये हमारा फर्स्ट स्टेप कंप्लीट होता है। सेकेंड स्टेप में हम अपने लिए नाइट क्रीम प्रिपेयर करेंगे। तो इसके लिए हमको चाहिए होगा एलोवेरा जेल। लेकिन अगर आपके पास नहीं है या आपको सूट नहीं करता है तो आप इसकी जगह पे कोकोनट ऑयल यानी नारियल तेल भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ वन टेबल स्पून लिया है एलोवेरा जेल और इसमें मैं एक चुटकी, आप देख रहे हैं मैंने बिल्कुल ज़रा सा जायफल का पाउडर मिलाया है। इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फेस पे लगा के चार से पाँच मिनट तक मसाज देना है और उसके बाद इसको रात भर लगे रहने देना है, सुबह वॉश कर लेना है। आप चाहें तो इसको पर डे बना के इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आपको ये बना के स्टोर करके रख लेना है और ये आराम से पंद्रह दिन तक चलेगा। बट जैसे मैंने बताया है, जितना मैंने जो इंग्रेडिएंट लिया है उतना ही लीजिएगा, उससे ज़्यादा नहीं लेना है। इसके साथ ही साथ आपको अपनी डाइट का भी ध्यान रखना है। जब आप ऊपर से कुछ लगाते हैं तो pigmentation जा सकती है, हल्की हो सकती है, लेकिन हो सकता है वो थोड़े टाइम के बाद वापस आ जाए। आपको इंटरनली हेल्दी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको बादाम लेना है, मिल्क या मिल्क से बनी हुई चीज़ें जैसे आप पनीर ले सकते हैं, दही ले सकते हैं। अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो आप एग ले लीजिए, फ़िश ले लीजिए, चिकन लीजिए, रेड मीट भी ले सकते हैं। ये भी विटामिन बी ट्वेल्व और विटामिन डी रिच होते हैं। ये आपको अपनी डाइट में शामिल करने हैं। साथ ही साथ अच्छे सनस्क्रीन का इस्तेमाल करना बिल्कुल नहीं भूलना है, हर हाल में करना है, दोनों टाइम करना है। Daily skin care routine follow कर रहे हैं उसको डिले नहीं करेंगे, उसको करना ही करना है। पानी एक से डेढ़ लीटर पर डे पीना है। सो फ्रेंड्स, इतना कर लीजिए, फिर देखिए कैसे आपकी jhaiyan ख़त्म होती हैं। ये सिर्फ सुनने में लग रहा है बहुत ज़्यादा, लेकिन जब आप करेंगे, आप ध्यान देंगे तो कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, बहुत आसानी से हो जाता है। करके ज़रूर देखिएगा और अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो वीडियो हम यहाँ पे ख़त्म करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत ख्याल रखें। Thanks for watching, bye bye.